हेलो जी, कैसे हो सारे? This is Lakshay. तो हम आ चुके हैं आज हमारे ओएस के लेक्चर नंबर एट पर और आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक छोटा सा टॉपिक पर very important topic, quick video होने वाली है ये एक, ठीक है। तो हम आज डिस्कस करेंगे कंप्यूटर्स में कितने टाइप की Storages होती हैं, ठीक है। स्टोरेज क्या होती हैं सबको पता है, फाइल स्टोर होती है वहाँ पे, या फिर बेसिकली कोई डेटा स्टोर होता है, ठीक है, कोई इंस्ट्रक्शन स्टोर होती है। तो कितने टाइप की Storages Computer में यूज़ होती हैं, ठीक है।
This video is sponsored by Crio, world's leading project driven platform to learn the latest technical skills. अगर आप इंटरेस्टेड हैं एसडीटी टाइप प्रोफाइल्स के अंदर या फिर क्यूए के बारे में आप सीखना चाहते हैं, so Crio is a platform for you. यहाँ पर आप बहुत सारे प्रोजेक्ट्स बनाने वाले हैं and you will learn with practical work experience similar to a real job. Also you will build a diverse set of guided as well as independent work like professional projects to master API testing, DevOps, Selenium with Java and more. इतना ही नहीं, इनका प्रोग्राम जो एक प्लेसमेंट गारंटी के साथ आता है, ताकि मेक श्योर कर सकें, डबल श्योर कर सकें कि आपकी प्लेसमेंट लग रही है एक अच्छी कंपनी के अंदर। At the end of their programs आप बहुत सारे प्रोजेक्ट्स बना चुके होंगे, जिससे कि आपका रिज्यूमे और इफेक्टिव हो जाएगा और आपका गिटहब पोर्टफोलियो और स्ट्रांग हो जाएगा। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो एक वीक के फ्री ट्रायल का इनका प्रोग्राम आता है, आप ट्रायल ले सकते हैं और साथ ही साथ अश्योर्ड स्कॉलरशिप भी मिलती है। तो आपको करना क्या है, एक लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा और उस लिंक पर क्लिक करके आप मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट इनके प्रोग्राम पर अवेल कर सकते हैं, प्लेसमेंट ले सकते हैं और प्लेसमेंट लगने के बाद मुझे पार्टी दे सकते हैं। धन्यवाद।
टाइप्स ऑफ Storages. तो यार मैं बात करूँ ना अगर, तो Computer में सबने RAM सुना है, Hard Disk भी सुनी होगी सबने, Hard Disk जैसा कुछ होता है, बट इसके अलावा भी बहुत सारी Storages होती हैं। तो अगर मैं एक हिरार्किकल स्ट्रक्चर बनाऊँ तो मैं हिरार्किकल स्ट्रक्चर आपको सीधा नोट्स पे दिखाता हूँ। तो ये देखो, ये कुछ इस टाइप का स्ट्रक्चर आपको दिखेगा एक Computer के अंदर। सबसे ऊपर हमें दिख रहा है Register, फिर Cache, फिर मेन मेमोरी। मेन मेमोरी हम RAM को बोल रहे हैं, सबको पता है। उसके बाद हमारी डिस्क आती हैं डिफरेंट टाइप्स की। तो अगर मैं बोलूँ ना, जो Register वाला कंपोनेंट है, this is close to CPU, ये सीपीयू से सबसे ज़्यादा क्लोज होता है, ठीक है, ये सबसे ज़्यादा क्लोज होता है सीपीयू से। Register होता क्या है, Register में बोलूँ एक स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ स्टोरेज होती है, मतलब सीपीयू इस Register पे या किसी Register पर ही काम कर रहा होता है। एक एरे जैसा स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, उसके अंदर जीरोस वन जीरोस वन आप स्टोर कर सकते हो। और सबको पता है, सब आपने बचपन से सुना होगा, जो Computer जो है वो जीरो वन में काम करता है, बाइनरी लैंग्वेज पे काम करता है, जीरो या वन, जीरो या वन, उसे हाई वोल्टेज पता है या लो वोल्टेज पता है, ठीक है। तो Register जो होता है उसमें जीरो वन जीरो वन स्टोर होते हैं और उस Register पे सीपीयू डायरेक्टली काम कर रहा होता है। तो मैं बोल सकता हूँ कि Register जो है स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ स्टोरेज है, ठीक है। तो Register हमारा हो गया स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ स्टोरेज, ठीक है। इसी के अंदर एडिशन होगा, डिलीशन होगा, सारे इंस्ट्रक्शन इसी में फैच होके आते हैं और सीपीयू उन पे काम करता है, ठीक है। फिर, फिर Register के बाद जो सेकंड स्टोरेज है, सेकंड लेवल ऑफ स्टोरेज है, वो आता है आपका Cache.
ठीक है। अब ये Cache क्या है? Cache क्या है कि एक एडिशनल मेमोरी है, एडिशनल मेमोरी है जो कि कुछ टेम्परेरीली मेमोरीज को स्टोर करने के काम आती है। टेम्परेरी मेमोरीज कौन कौन सी होती हैं? टेम्परेरी इंस्ट्रक्शंस हो गई, कुछ टेम्परेरी डेटा हो गया, और ज़्यादा बोलो ना तो उन चीज़ों में ये यूज़ होती हैं जो ऐसे डेटा या ऐसे इंस्ट्रक्शन एरिया या फिर ऐसी फाइल्स जो कि सीपीयू को सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। जब भी आप कोई प्रोग्राम चलाते हो, ठीक है, उसके अंदर क्या होता है, बहुत सारा, बहुत सारी इंस्ट्रक्शंस होती है, आपने कोड लिखा हुआ, बहुत बड़ा कोड बेस है, बहुत सारी इंस्ट्रक्शंस होती हैं, बहुत सारा डेटा, वो बहुत सारे डेटा पे वो प्रोग्राम काम कर रहा होता है, ठीक है। तो दो चीज़ हो गई यहाँ पर, इंस्ट्रक्शंस हो गई, डेटा हो गई। जो आपने इंस्ट्रक्शन लिखी हुई है, कई बार रिपीटेटिव इंस्ट्रक्शंस भी होती हैं कि आपके प्रोग्राम में बहुत बार सॉर्टिंग का इंस्ट्रक्शन लिखी हुई है, या किसी एक पर्टिकुलर डेटा एरिया पे किसी पर्टिकुलर दो चार फाइल्स पे आप बहुत ज़्यादा काम कर रहे होते हो उस पर्टिकुलर प्रोग्राम में, ठीक है। तो क्या करता है, अब सीपीयू इंटेलिजेंट होता है थोड़ा, सीपीयू नहीं ओएस इंटेलिजेंट होता है यहाँ पे, सब कुछ तो ओएस ही कर रहा है। तो ओएस क्या करता है कि यार वो वो पहचानता है कि कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं जो कि ना ये प्रोग्राम बार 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 यूज़ करता है सेम इंस्ट्रक्शन को, ठीक है, पूरे प्रोग्राम की लाइफ साइकिल में, पूरी प्रोसेस में। तो क्या करता है कि क्यों ना मैं इनको डायरेक्टली मेन मेमोरी से फैच करने की बजाय, मेन मेमोरी में प्रोसेस डिसाइड करती है, ठीक है, डायरेक्टली वहाँ से फैच करने के बजाय मैं थोड़ा और उसको ना सीपीयू के पास रख देता हूँ, ठीक है। अभी हम ये टर्म यूज़ कर रहे हैं, सीपीयू के पास रख देता हूँ, ठीक है। तो उन इंस्ट्रक्शंस को उठा के, उन बंच ऑफ इंस्ट्रक्शन, सारे इंस्ट्रक्शन नहीं, सारे इंस्ट्रक्शंस तो प्रोग्राम की मेन मेमोरी में पड़ी हुई हैं, ठीक है। कुछ पर्टिकुलर इंस्ट्रक्शंस उठाई मैंने जो कि सबसे ज़्यादा यूज़ हो रही है, उसको उठा के मैंने Cache में डाल दिया। इससे क्या हुआ, अब सीपीयू को ना ज़्यादा दूर जाना नहीं पड़ रहा। अभी दूर का मतलब मैं समझूंगा, कॉस्ट होती है हर चीज़ की, ठीक है। तो मेन मेमोरी से एक्सेस करने की कॉस्ट सबसे ज़्यादा होती है इन Primary memories में से, ठीक है। Cache में, Cache से कुछ भी एक्सेस करने की कॉस्ट सबसे कम होती है। कॉस्ट यहाँ पे क्या है, एक्सेस का टाइम, मतलब कितनी जल्दी, कितने मिली सेकेंड्स में आप डेटा को एक्सेस कर पा रहे हो। तो फास्ट एग्जीक्यूशन के लिए हम क्या करते हैं, वो वाले जो रिपीटेटिव इंस्ट्रक्शंस हैं या रिपीटेटिव डेटा एरिया है, वो सारा डेटा मैं Cache में लिख देता हूँ ताकि सीपीयू जल्दी से काम कर पाए, हमारा ओवरऑल प्रोग्राम की एग्जीक्यूशन फास्ट हो जाए। फिर आता है आपका मेन मेमोरी। मेन मेमोरी पे हम पूरे लेक्चर पे बहुत टाइम से बात कर ही रहे हैं। RAM एक मेन मेन मेमोरी है, यहाँ पे प्रोसेसर डिसाइड करती हैं, ठीक है। सीपीयू मेन मेमोरी से कांटेक्ट करता है, बात करता है, वहीं से ही आपको सीपीयू को इंस्ट्रक्शंस मिलती हैं, ठीक है। फिर मेन मेमोरी के बाद आपके पास क्या आता है, मेन मेमोरी के बाद आती है आपकी Secondary memory. Secondary memory आपकी वो हो गई Hard Disk. यहाँ पर आप स्टोर करते हो क्या, यहाँ पर आप फाइल स्टोर करते हो, मीडिया अपना स्टोर करते हो, जैसे जैसे प्रोग्राम, जैसे हमने पिछली वीडियो में डिस्कशन किया था कि program under execution is process. तो जो प्रोग्राम होता है Secondary memory में पड़ा होता है, ठीक है। फिर मैं उसे मेमोरी में लेके आता हूँ, यानी कि मेन मेमोरी लेके आता हूँ, तब वो प्रोसेस बनता है, राइट। तो यहाँ पर प्रोग्राम्स पड़े होते हैं आपके, ठीक है, फाइल्स पड़ी होती हैं आपकी, Audio वीडियो, ठीक है, आप जो भी आप आपके प्रोजेक्ट्स हैं वो सब पड़े होते हैं।
तो मैं मोटा मोटा बोलूँ, हमने सबको पर्टिकुलरली एक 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 उठा के डिस्कस कर लिया, तो मैं बोल सकता हूँ कि जो Storages हैं वो मोटा मोटा दो चीज़ों में डिवाइड होती हैं। दो बेसिकली इसके मैं टाइप्स बता बोल सकता हूँ, जो कि पहला टाइप है Primary memory, दूसरा Secondary memory. Primary memory में भी तीन मेमोरीज आती हैं, main memory, cache, register. Register CPU के सबसे पास होता है, ठीक है, और Register से सबसे फास्ट एक्सेस भी होता है। Cache उससे थोड़ा दूर, वहाँ पे सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाली इंस्ट्रक्शंस और फाइल्स को हम रखते हैं, इंस्ट्रक्शंस और डेटा को हम रखते हैं, ठीक है। फिर आपका आता है मेन मेमोरी, फिर आप कहते हैं Secondary memory. Secondary memory में बहुत सारे डिस्क भी आती है। अब Secondary memory में थोड़ी इन सबसे फास्ट जो हमने यहाँ पे लिखी है, सबसे फास्ट एस एस डी भी है, सॉलिड स्टेट ड्राइव, ठीक है। तो अब ये हमारे हो गए different type of storage devices, ठीक है। अब हम डिस्कस करते हैं इनका कंपैरिजन, ठीक है। तो कंपैरिजन ना हम दो तीन पॉइंटर्स पे करेंगे, ठीक है। सबसे पहले मैं करूँगा कॉस्ट। जो कॉस्ट है ना, कॉस्ट मैं यहाँ पे रुपए पैसे वाली बात कर रहा हूँ, ठीक है। इनको मैन्युफैक्चरिंग में कितनी कॉस्ट आती है, जो Register होता है ना वो सबसे ज़्यादा महंगा होता है, ठीक है। तो वो महंगा क्यों होता है? क्योंकि वो ट्रांजिस्टर से बना हुआ है, ठीक है, बिलियंस ऑफ ट्रांजिस्टर से बना हुआ है जो, और सीपीयू से सबसे क्लोज है, ठीक है। उसके अंदर सिलिकॉन और इस टाइप के जो आपके रेयर मेटल्स होते हैं इनका यूज़ होता है, ठीक है। तो क्योंकि इसको मुझे सबसे ज़्यादा फास्ट करना है, सबसे ज़्यादा फास्ट एक्सेस चाहिए सीपीयू, क्योंकि डायरेक्टली इससे कम्युनिकेट कर रहा है, तो इसको मुझे, मैं चाहता नहीं हूँ कि इसके इससे डेटा एक्सेस करने में मुझे कोई डिले आए, इसलिए मैं इसको सबसे बेस्ट मटेरियल से बनाता हूँ, ठीक है। बेस्ट मटेरियल से बनाता हूँ, वो बेस्ट मटेरियल लाने के चक्कर में वो कॉस्टली हो जाता है, तो Register सबसे ज़्यादा कॉस्टली होता है। उसके बाद आती है Cache. Cache जो होती है, Cache जो होती है वो Register से थोड़ी सी सस्ती बट मेन मेमोरी से महंगी, स्टिल महंगी, ठीक है। उसके बाद आपका मेन मेमोरी आती है। ये आपका Primary memory इसके तीन डिवीजन हो गए कि सबसे महंगा हो गया आपका Register, फिर Cache, फिर मेन मेमोरी। बाकी फिर उसके बाद सेकेंडरी स्टोरेज तो सस्ती होती हैं। जो Hard Disk होती है वो आपको एक टी बी की भी मिल जाएगी दो तीन हज़ार की, बट RAM नहीं मिलेगी आपको एक टी बी की। RAM तो दो तीन हज़ार की आपको एक जी बी की मिल रही होगी, ठीक है। तो ये कुछ होता है, ठीक है। दूसरा है आपका कॉस्ट पे हमने डिस्कशन कर ली। कॉस्ट के बाद दूसरे पॉइंटर आता है आपका एक्सेस स्पीड, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा स्पीड, स्पीडी एक्सेस, सबसे ज़्यादा स्पीडी एक्सेस किसका होता है? Register का, फिर Cache का, फिर मेन मेमोरी का, ठीक है। सेकेंडरी सबसे पीछे है इसमें, ठीक है। अब तीसरा पॉइंटर जो हमारा है, तीसरा पॉइंटर जो हमारा है वो है स्टोरेज साइज।
स्टोरेज साइज़। अब स्टोरेज साइज़ में भी यार मैं बात करूँ ना तो Register का स्टोरेज सबसे छोटा होता है, ठीक है। Register कैसा होता है? Register होता है बत्तीस बिट का एक Register, चौंसठ बिट का एक Register, ठीक है। तो सबसे छोटा इसका मतलब साइज़ बोल सकता हूँ मैं, इसमें आपकी सिर्फ बत्तीस बिट की इंफॉर्मेशन स्टोर हो पाएगी, ठीक है। Cache उससे थोड़ा ज़्यादा कुछ केबीज़ में होती है कैश Cache. फिर मेन मेमोरी आपकी आजकल जीबीज़ में होती है, ठीक है। और आपके Hard Disk तो पता ही है आपको, ठीक है, एक टी बी दो टी बी। तो ऐसा क्यों है यार कि Register Cache जो है ये स्पेस इनकी कम रखी हुई है? पहली बात, सबसे पहला मेन फैक्टर तो कॉस्ट का है, क्योंकि इतनी महंगी है तो एक टीबी का Register या फिर एक टीबी की Cache बनाने के लिए कितना ज़्यादा पैसा वेस्ट होगा, तो क्या आप उस Computer को खरीदोगे इतना महंगा होगा, ठीक है। तो इसीलिए ये कॉस्ट फैक्टर यहाँ पे आता है, ठीक है। फिर अब तीसरा, सॉरी चौथा, चौथा पॉइंटर हमारा क्या है? चौथा पॉइंटर हमारा है वोलेटिलिटी। वोलेटिलिटी क्या फैक्टर है? देखो हम सब, हम सबने पढ़ा है कि जो जब Computer बंद हो जाता है, बंद होने के बाद जो प्रोसेसेस पहले थी उसमें वो प्रोसेसेस रहती नहीं है, ठीक है, वो प्रोसेसेस चली जाती हैं, वोलेटाइल स्टोरेज होती है, यानी कि फिर वैनिश ऑफ हो जाती हैं, ठीक है। तो जितनी भी प्राइमरी STORAGES के अंदर चीज़ें आती हैं ना, Register, cache, memory, computer बंद होने के बाद सारा डेटा उड़ जाता है, ठीक है, फ्लश ऑफ हो जाता है। पर सेकेंडरी के अंदर फ्लश ऑफ नहीं होता, सेव्ड रहता है डेटा, ठीक है। तो ये आपके चार पॉइंटर्स में इसका हमारा, हमने कंपैरिजन पढ़ लिया, ठीक है, ये चार पॉइंटर्स में कंपैरिजन हो गया हमारा। तो इतने टाइप की आप, आपने डिफरेंट टाइप ऑफ STORAGES पढ़ ली, आपको अब मोटा मोटा आइडिया हो गया है कि Computer के अंदर जित कितने टाइप की STORAGES होती हैं और सबका क्या रोल होता है, ठीक है, किसका साइज़ ज़्यादा है, किसका कम है, किसका साइज़ क्यों ज़्यादा है, क्यों कम है, किसका एक्सेस फास्ट है, किसका स्लो है, ठीक है। तो इसी के साथ इस छोटी सी वीडियो को ख़त्म करते हैं, हम मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Good bye.